Hello friends, welcome to Gargi classes. आज डेट है 3 मार्च 2021 और इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ देख लेते हैं जो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले देख लेते हैं फ्रंट पेज से इंपॉर्टेंट न्यूज़। फ्रंट पेज पे ये न्यूज़ है यहाँ पर जिसमें बताया जा रहा है कि सभी प्राइवेट हॉस्पिटल्स को वैक्सीनेशन के लिए अलाउ कर दिया गया है कि कोई ज़रूरी नहीं है कि कोई सेलेक्टेड प्राइवेट हॉस्पिटल्स ही वैक्सीनेशन प्रोग्राम को कंडक्ट करेंगे। और सेंटर ने अपनी तरफ से स्टेट्स को भी ये कह दिया है कि लॉन्गर सेशन मतलब लंबे समय तक दिन में वैक्सीनेशन को कंटिन्यू रखें, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वैक्सीन प्रोवाइड किया जा सके। ठीक है ना। तो यही एक काम की चीज़ थी और बाकी इस न्यूज़ में ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं तो हम डिस्कस करेंगे नहीं। इसके अलावा अगर देखिए तो ज़्यादातर पॉलिटिक्स आज डिस्कस हुई है। यहाँ पर देखोगे तो ये भी बीजेपी एसपी, बीजेपी गुजरात में क्लीन स्वीप करती दिखाई दे रही है ज़्यादातर सीटों पे। बट पॉइंट यहाँ पे हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट है वो ये कि श्रीलंका ने दूसरा पोर्ट प्रोजेक्ट है वो क्लियर कर दिया है जिसमें इंडिया और जापान की जो फर्म्स है वो काम कर सकती है। क्योंकि एक महीने पहले जो ईस्टर्न कंटेनर टर्मिनल है कोलंबो में, उसको तो देखो जापान के साथ और इंडिया के साथ मिलकर के डेवलप करने के लिए श्रीलंका की प्रीवियस गवर्नमेंट ने एग्रीमेंट कर लिया था। बट अभी जो करंट गवर्नमेंट है उन्होंने उस एग्रीमेंट को जो कि 2019 में साइन हुआ था उसको तो कर दिया कैंसिल, और अब नया एक तरीके से प्रोजेक्ट है या प्रपोजल है वो अपनी तरफ से एक्सेप्ट किया है वेस्टर्न कंटेनर टर्मिनल वहीं कोलंबो पोर्ट पर ही। ठीक है, तो देखेंगे इस आर्टिकल को, साथ में मैप भी देखेंगे श्रीलंका की इंपॉर्टेंट सिटीज़ के बारे में। और बाकी फ्रंट पेज पे कुछ भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं है जो हमें डिस्कस करना हो। आगे चलते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जिसमें अभी लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी को मर्ज करने के लिए एक कमेटी स्टैब्लिश की थी जिसका नाम था सूर्य प्रकाश कमेटी, और उस कमेटी ने अपनी रिकमेंडेशन दी है और उसमें ये बताया है कि लोकसभा टीवी राज्यसभा टीवी दोनों को मर्ज करके संसद टीवी के नाम से एक नया चैनल शुरू किया जाए। अब इसमें लोकसभा और राज्यसभा, अब दोनों की अगर सेशन चल रहे होंगे तो उस टाइम पर साइमल्टेनियसली दोनों का कैसे लाइव कास्ट हो पाएगा, लाइव टेलीकास्ट हो पाएगा, तो उसके लिए एक प्रोविज़न दिया है कि संसद 1 और संसद 2 करके अलग अलग दो चैनल्स का एक ही प्लेटफॉर्म से प्रोविज़न रखा गया है, जो कि इंग्लिश और हिंदी दोनों में वहाँ पे एक तरीके से ब्रॉडकास्टिंग हो पाएगी। बाकी चीज़ें अभी गवर्नमेंट ने अभी तक पैनल की रिकमेंडेशन को एक्सेप्ट किया है, अब क्या क्या चीज़ें इंप्लीमेंट होती है वो देखना है। बट पॉइंट यहाँ पर क्या आ गया, एक तो रेवेन्यू बचाना, गवर्नमेंट का जो खर्चा होता है कि दो दो चैनल को इंडिपेंडेंटली सेपरेटली मेंटेन करना, दूसरा दोनों को मर्ज करके और एक जगह से चलाना, उसमें एक एफिशिएंसी लेकर के आनी, तो उन चीज़ों को एक्सेप्ट कर ली गई है। और साथ में कौन सी कमेटी की रिकमेंडेशन पे ये कुछ हो रहा है तो वो है सूर्य प्रकाश कमेटी, ये हमें ध्यान रखना है। आगे चलते हैं।
वर्ल्ड पेज पे वैसे तो आज कुछ इंपॉर्टेंट आया नहीं है, बट नेपाल के कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ कमियां रहीं जिसकी वजह से ओली गवर्नमेंट अभी भी मतलब ओली जो है नेपाल के जो करंट प्राइम मिनिस्टर, वो अभी भी पावर में बने रहेंगे। देखो जब नेपाल का कॉन्स्टिट्यूशन बना था ना 2015 में, तो उस टाइम पर बहुत सारे लीडर्स ने इस तरीके से कहना शुरू कर दिया था, बोला वर्ल्ड में सबसे शानदार कॉन्स्टिट्यूशन है नेपाल का, ठीक है, बेस्ट इन the world कहना शुरू कर दिया था, जिसमें ऑल इंक्लूसिव फीचर्स हैं। बट रियलिटी क्या है कि अभी जो क्राइसिस आ गए जिसमें नेपाल के प्राइम मिनिस्टर ने पार्लियामेंट को डिसॉल्व करने की रिकमेंडेशन दी प्राइम प्रेसिडेंट को, उसको डिसॉल्व कर दिया गया पार्लियामेंट को। फिर उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट ऑफ नेपाल ने डायरेक्शन दी केपीएस ओली को कि भाई आप पार्लियामेंट को फिर से स्टार्ट करो और 13 दिन के अंदर अंदर अपना कॉन्फिडेंस शो करो वहाँ पर कि हाँ आप मेजोरिटी में हो। बट जो कॉन्स्टिट्यूशन है नेपाल का वो क्या फेवर करता है, जो इनकम्बेंट गवर्नमेंट है ना, जो करंट गवर्नमेंट है, उस गवर्नमेंट को फेवर करता है। तो आप क्या देख सकते हो कि केपीएस ओली के अगेंस्ट में इन्हीं के सहयोगी पार्टीज के जाने के बावजूद भी ये प्रधानमंत्री बने रहेंगे। तो ये चीज़ें देखो बहुत मैटर करती है कि जब भी हम कॉन्स्टिट्यूशंस के बारे में पढ़ें कि क्या कमियां रह सकती है कोई भी डेमोक्रेटिक कंट्री में, कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन अगर बनाया जाए तो उसमें बैलेंस ऑफ पावर एक तरीके से वहाँ पे इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क में बैलेंस रहना बहुत ज़रूरी है। और एक अपॉर्चुनिटी या फिर आप कह सकते हो कि अगर जो करंट गवर्नमेंट है वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है तो उस सरकार का कंटिन्यू बने रहना डेमोक्रेसी के फेवर में बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है ना। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा यहाँ पे हमने देखा, बाकी कुछ भी आर्टिकल में काम का नहीं है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट हम आ गए एक्सप्लेन पेज पे, जहाँ पे हम देखेंगे कि चाइना की जो साइबर आईज हैं, साइबर सिक्योरिटी को लेकर के जो थ्रेट है इंडिया को चाइना से, उसके बारे में हम देखेंगे। दो मुद्दे हैं यहाँ पर, एक तो है कि पावर सेक्टर में जो भी हमारी क्रूशियल इंफ्रास्ट्रक्चर है या क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको थ्रेट, और दूसरा जो कोवैक्सीन और कोविशील्ड दो वैक्सीनेशन जो कि सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया और भारत बायोटेक के द्वारा डेवलप किए गए हैं, उनकी फंक्शनिंग को या उनकी एफिशिएंट डिलीवरी को मिसट्रैक करने के लिए चाइना अपनी तरफ से कोशिश कर रहा है। ये चीज़ें निकल के आ रही हैं। तो देखेंगे इस आर्टिकल को कि cyber security point of view से कितना वल्नरेबल है इंडिया का सिस्टम और अभी तक क्या दो इंसिडेंट सामने आ रहे हैं। ये दोनों आर्टिकल्स हमारे काम के नहीं है, इसमें पॉलिटिक्स है। दूसरी यहाँ पर आप देखोगे कि ओलंपिक प्लेयर्स को क्या जल्दी से वैक्सीनेशन दे देना चाहिए, क्योंकि अब 150 दिन से भी कम का टाइम रह गया है ओलंपिक्स, टोक्यो ओलंपिक्स के कंडक्ट होने में। तो अलग अलग देशों का अपना अपना सोचना है, बिल्कुल भी काम का आर्टिकल नहीं है। आगे चलते हैं।
इकोनॉमी पेज पे फिर से वही साइबर थ्रेट वाला जो मुद्दा है उसी को हाईलाइट किया गया है इस वाले सेक्शन में, जिसमें ये बताया जा रहा है कि जैसे जैसे डिजिटाइजेशन बढ़ता जाएगा वैसे वैसे एक चीज़ की ज़रूरत हमें लगातार बनती रहेगी। वो क्या रहेगी कि एक robust strong cyber defence framework तैयार किया जाए, जिससे कि कोई भी हमारे यहाँ पर साइबर सिक्योरिटी को ब्रीच ना कर सके। तो उसी जो हमारा एक्सप्लेन पेज वाला है उसी के कंटिन्यूअस में इस आर्टिकल को भी देख लेंगे। बाकी डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने जितना एक्सपेक्ट किया था कि जो स्पेक्ट्रम सेल होगी इसकी 4G spectrum की, तो उससे भी ज़्यादा स्पेक्ट्रम सेल हुई है, ज़्यादा इनकम हुई है, तो हमारे काम का है नहीं। मुंबई के ब्लैकआउट वही साइबर सिक्योरिटी थ्रेट वाला, तो ये भी हम डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि दो आर्टिकल्स में ऑलरेडी अच्छे से क्लियर हो जाएगा। फिर आगे आप देखो कि एक्सपोर्ट जो है वो पिछले 2 महीने में तो देखो थोड़ा सा राइज कर रहा था, बट अभी जो लेटेस्ट मंथ का डेटा आया है उसका डेटा ये बता रहा है कि एक्सपोर्ट जो है वो नेगेटिव टेरिटरी में चला गया, डिक्लाइन कर गया। ठीक है, तो ये डेटा है, ये वेरी करता रहता है, ज़्यादा कुछ डिस्कस करने लायक मुद्दा है नहीं। साथ में जॉर्जीवा, जॉर्जीवा कौन है? IMF की चीफ। उन्होंने ये कहा है कि बड़ी इकोनॉमीज स्पेसिफिकली G20 जो कंट्रीज़ हैं वो एग्री हो गए हैं कि अब IMF को और ज़्यादा फंडिंग देने की ज़रूरत है। तो बेसिकली IMF के लिए जो IMF की करेंसी बोल सकते हैं या IMF की जो बास्केट ऑफ करेंसी है जिसमें फिर फाइनली एक करेंसी को वो निकालते हैं उसको बोलते हैं SDR। IMF की करेंसी होती है एक तरीके से, आप इसको मान सकते हो एक वे में, जिसको हम बोल सकते हैं स्पेशल ड्राइंग राइट्स। इसमें क्या होता है कि जो कंट्री जितना कंट्रीब्यूट करता है IMF की फंडिंग में उसकी उतनी ही वैल्यू बन जाती है उसकी पर्टिकुलर उस कंट्री की करेंसी की। ठीक है ना। तो अभी फ़िलहाल तो इंडिया का तो बहुत कम लेवल है। बाकी फ़िलहाल हमने SDR के बारे में थोड़ा जाना और G20 countries contribute करना चाह रही हैं और IMF की जो चेयर है वो कौन है। अब आपके लिए टास्क ये है कि IMF का फंक्शन क्या है, किस तरीके से काम करता है, कितने कंट्रीज़ हैं, इंडिया का कितना कंट्रीब्यूशन है, कब ये स्टैब्लिश हुआ था, ये सारे सवाल आपके लिए हैं। इनके जवाब आप रमेश सिंह या फिर जो भी आप सोर्स यूज़ करते हो पढ़ाई के लिए, एक बार उसमें बेसिक्स को आप रीड आउट करोगे। फिर ये आर्टिकल है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने अपनी रूलिंग दी है कि जो नॉन रेजिडेंट कंपनीज हैं वो अगर सॉफ्टवेयर सेल कर रही हैं इंडियन रेजिडेंट्स को, तो उन पर अब रॉयल्टी के तौर पे टैक्सेस नहीं लगाए जाएंगे। तो इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे फ़ायदा यह है कि मान लो एक इंडियन यूज़र है जो कि एक सॉफ्टवेयर परचेज करता है बाहर की किसी कंपनी से, ठीक है, तो उस कंपनी को रॉयल्टी टैक्स अगर देना पड़ता है तो उस केस में वो टैक्स का बर्डन किस पे आएगा? इंडियन यूज़र पे ही तो आएगा। तो इससे क्या हो गया, अब ये रॉयल्टी टैक्स से रिलीफ दे दी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने, तो इस वजह से अब आगे रॉयल्टी टैक्स का बर्डन जो इंडियन यूज़र पे था वो अब नहीं रहेगा। ठीक है, तो इस तरीके से ये चीज़ बताई जा रही है इससे, मतलब इस पर्टिकुलर वर्डिक्ट में। ठीक है, तो software industry point of view से देखें या एक्सेसिबिलिटी पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इंडियन यूज़र्स के लिए अच्छा रहेगा। जैसे एंड यूज़र हो कोई, ठीक है, या फिर कोई रीयूज़ करना चाह रहा है कंटेंट को, तो जब रॉयल्टी की टेंशन नहीं रहेगी तो फिर फ्रीली आराम से डिफरेंट डिफरेंट सिस्टम्स पे सॉफ्टवेयर को यूज़ किया जा सकेगा। ठीक है, तो बाकी अब इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं उनको एक एक करके देख लेते हैं। फर्स्ट आर्टिकल है कि श्रीलंका ने क्लियर कर दिया है एक पोर्ट प्रोजेक्ट को जो कि जापान और इंडिया की फर्म्स मिलकर काम करेंगी। देखो, एक महीने पहले ईस्टर्न कंटेनर टर्मिनल को तो रिजेक्ट कर दिया था जापान की गवर्नमेंट ने, ये बोल करके कि जो पोर्ट यूनियंस हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्शन किया, इसके चलते हम ये जो प्रोजेक्ट है ये किसी को दे नहीं सकते। स्पेसिफिकली इंडिया और जापान उसमें इन्वॉल्व पार्टीज़ थी। पर उसके बाद में जो राजपक्षे ब्रदर्स की जो गवर्नमेंट चल रही है वहाँ पे, कि महिंदा राजपक्षे वहाँ के प्रधानमंत्री हैं और वहाँ के राष्ट्रपति हैं गोटाबाया राजपक्षे, तो उन दोनों की जो गवर्नमेंट चल रही है उन्होंने अब वेस्टर्न कंटेनर टर्मिनल को अभी इंडिया और जापानीज़ कंपनीज के लिए ओपन किया है, इस प्रपोजल को अपनी तरफ से एक्सेप्ट किया है। ये लगभग 500 मिलियन डॉलर का एक आप कहोगे स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड प्रोजेक्ट रहेगा। बेसिकली चाइनीज़ कंपनी वहाँ पे ऑलरेडी अपना कंटेनर पोर्ट डेवलप कर रही है और उसी के पास में इंडिया और जापान को भी ये प्रपोजल देना, तो बेसिकली इसमें केवल और केवल एक ये है कि लोकेशन जो है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेटेजिक है, ठीक है ना, क्योंकि चाइना वहाँ पे अपनी कुछ डेवलपमेंट कर रहा है तो वहीं पे अगर इंडियन डेवलपमेंट या जापानीज़ कंपनी कुछ डेवलप करती है तो उससे क्या होगा, चाइना पे नज़रें गड़ाई जा सकती है कि हाँ वो किस तरीके के डेवलपमेंट कर रहे हैं, या फिर कम से कम चेक और बैलेंस वाला तो एक माहौल बनाया जा सकेगा, ठीक है ना। तो इसमें अभी लगभग 35 साल का ये एग्रीमेंट बनाया जा रहा है, जिसमें जो मेथड होगा PPP model होगा, पब्लिक प्राइवेट मॉडल, जिसमें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, जिसमें बिल्ड ऑपरेट एंड ट्रांसफ़र, इस मॉडल पर काम किया जाएगा, BOT। तो अब आपके लिए एक और टास्क आ गई है कि BOT matter को या फिर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जो अलग अलग मॉडल्स है, हाइब्रिड एन्युइटी मॉडल हो गया, बॉट मॉडल हो गया, ये बहुत सारे 5-6 मॉडल्स हैं, इन मॉडल्स को आप ढंग से देख लेना, इन पे कई बार क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब थोड़ा सा हम श्रीलंका का मैप देखते हैं एक बार। यह आपके सामने स्क्रीन पर श्रीलंका का मैप है, जिसमें आप देखोगे ये है कोलंबो इधर, ठीक है, ये है गाले और ये है हम्बनतोता। हम्बनतोता पे जो पोर्ट डेवलप किया था वो तो देखो चाइना ने एक तरीके से श्रीलंका को डेट ट्रैप में फंसा करके 99 इयर्स की लीज पे ले लिया है, क्योंकि श्रीलंका के पास में इतना पैसा नहीं था कि जिससे कि हम्बनतोता पोर्ट को डेवलप करने में चाइना ने जितना खर्चा किया वो पैसा चुका सके। ऐसे ही त्रिनकोमली ये एक और जगह है, और ऐसे ही पॉइंट पेड्रो और कंकेसन थुराई, ठीक है, ये लोकेशन से इंपॉर्टेंट। मेन हम बात कर रहे हैं कोलंबो पोर्ट पे, यहाँ पे जो वेस्टर्न कंटेनर टर्मिनल को अप्रूवल दिया है जो श्रीलंकन कैबिनेट है उसने, तो इसलिए हमारा लोकेशन है जो कंसर्न वो है यहाँ पे कोलंबो। अब चलते हैं पेपर पे फिर से।
पर अच्छा, अब इंडिया की तरफ से कौन पार्टिसिपेट करेगा? इंडिया की तरफ से देखो अडानी ग्रुप पार्टिसिपेट करने वाला है, बाकी श्रीलंकन गवर्नमेंट की एक कंपनी है वो, और इसके साथ में जापानीज़ कंपनी का किसी का भी नाम डिक्लेयर नहीं हुआ है, क्योंकि वही बात है, देखो इंडिया की तो इंटरेस्ट यहाँ पे इन्वॉल्व है, पर जापान जो है वो कहीं ना कहीं इस चीज़ को पहले भी ये कह चुका है कि श्रीलंका ने यूनिलेटरली ईस्टर्न कंटेनर टर्मिनल को जो एग्रीमेंट था 2019 का उसको ख़त्म कर दिया, वो कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा दुखद है। इस तरीके से यूनिलैटरल कदम उठाने इंटरनेशनल रिलेशन में ठीक नहीं रहते। बेसिकली यहाँ पर श्रीलंकन गवर्नमेंट एक बात बोल रही है कि ईस्टर्न कंटेनर टर्मिनल को डेवलप करते टाइम पे तो जो अथॉरिटीज़ थी जो डेवलप करती तो उनको थोड़े से स्टेक्स कम मिलते। बोले कि श्रीलंकन गवर्नमेंट जो है ना उसकी एक सब्सिडरी श्रीलंकन पोर्ट अथॉरिटी है, उसके पास में 51% शेयर्स रहते, और जबकि वेस्टर्न कंटेनर टर्मिनल जो है उसमें शेयर्स 85% तक रहेंगे जो पोर्ट डेवलप करने वाली कंपनीज होगी उनकी। तो बोला और ज़्यादा ऑटोनॉमी हम प्रोवाइड कर रहे हैं। तो पॉइंट इतना सही है कि अभी फ़िलहाल ये बात चल रही है और इसको प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया गया है किसके द्वारा, श्रीलंकन कैबिनेट के द्वारा, और वो क्या है, वेस्टर्न कंटेनर टर्मिनल को डेवलप करना कोलंबो में। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है China cyber eye and India. देखो अभी फ़िलहाल इंडिया और चाइना के रिलेशन इतने अच्छे नहीं हैं जितने कि एक्सपेक्टेड थे या जो चल रहे थे अप्रैल 2020 से पहले, क्योंकि चाइना ने जो एग्रेशन दिखाया ना ईस्टर्न लद्दाख में, उसकी वजह से इंडिया ने भी रिटेलिएट किया और दोनों की आर्मीज जो हैं वो स्टैंड ऑफ में फंसी पड़ी थी, और अब जा कर के थोड़ा सा डिसएंगेजमेंट हुआ है, वो भी केवल एक ही फ्रिक्शन पॉइंट पे। बाकी अभी भी देपसांग प्लेट्यू हो गया, हॉट स्प्रिंग वाला रीजन हो गया, वहाँ पर अभी भी दोनों की आर्मीज आमने सामने खड़ी हैं। तो देखो सितंबर में चाइना की गवर्नमेंट बैक्ड, गवर्नमेंट जिन डिजिटल कंपनीज को सपोर्ट करती है उन कंपनियों ने इंडिया के साइबर स्पेस पर अटैक करने की कोशिश की, और ये चीज़ कहीं ना कहीं रिलीज़ अभी हुई है। जो MIT institute है, मैसाचुसेट्स बेस्ड एक रिपोर्ट, एक इन्वेस्टिगेशन ग्रुप है, उन्होंने रिलीज़ की है ये बात कि इंडिया की फर्म्स जो हैं, जैसे पावर सेक्टर की ग्रुप, पावर इंफ्रास्ट्रक्चर, इलेक्ट्रिसिटी वाली जो डिपार्टमेंट है वो हो गया, और जो कोविड-19 के वैक्सीनेशन प्रोग्राम है, इन दोनों स्टैब्लिशमेंट पे कोविड-19 वैक्सीनेशन के लिए हमारे दो कैंडिडेट्स हैं। अब इन पर चाइना कहीं ना कहीं नज़रें गड़ाए बैठा है और कोशिश कर रहा है back to back malware attack करने के लिए कि कैसे भी करके इंडियन सिस्टम को डिरेल कर दिया जाए। ठीक है, तो अभी हम देखेंगे कि इसके पीछे क्या है, कौन सी कंपनियां हैं जो ये काम करने की कोशिश कर रही है। तो सबसे पहले है जेनहुआ और इसके टारगेट क्या है। देखो जेनहुआ जो एक शेंजन प्रोविंस बेस्ड एक टेक्नोलॉजी कंपनी है और जेनहुआ डेटा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, और इसको चाइनीज़ गवर्नमेंट और चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी का सपोर्ट मिलता है। और प्रीवियसली एक एलिगेशन भी इन पे लगा था, एलिगेशन तो क्या मतलब एक क्लैरिटी थी उसमें कि 10,000 इंडियन इंडिविजुअल्स पर ये मॉनिटरिंग कर रहे हैं, नज़रें गड़ाए बैठे हैं, ठीक है ना। अब देखो, वैसे तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट जो हमारा है 2000, उसके हिसाब से अगर कोई किसी की रेकी करता है, किसी के ऊपर गड़ाए रखता है, उसकी जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे एक्टिविटीज़ है उन पे नज़रें रखता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट आप चौबीसों घंटे उस पर नज़रें गड़ाए रख रहे हो, तब थोड़ा सा सवाल उठता है कि वो क्या चाहते हैं। इससे क्या होता है कि वो इंडिविजुअल्स की इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करेंगे और इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के बाद में उनको इंफॉर्मेशन को एक साथ ला करके और टैक्टिकल मैन्योवरिंग कर सकते हैं, मतलब उनको फंसाना। अब देखो वो इंडिविजुअल्स थे कौन कौन, जैसे कोई की पोजीशन पे रहने वाले ब्यूरोक्रेट्स हो गए, पॉलिटिकल लीडर्स हो गए, इंडस्ट्रियल फिगर्स हो गए, साइंटिस्ट, जजेस, एकेडमिशियंस, जर्नलिस्ट, एक्टर, मतलब जो प्रोमिनेंट इंडिविजुअल्स होते हैं जिनकी सोसाइटी में इमेज अच्छी होती है उन लोग, या जिनके हाथों में काम बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जो काम इंपॉर्टेंटली परफॉर्म करते हैं, तो उन लोगों के ऊपर नज़रें गड़ाई रखी थी। तो इस वजह से कहीं ना कहीं एक इंफॉर्मेशन लाइब्रेरी बना करके ये जो कंपनीज है, पर्टिकुलरली चाइना की कंपनीज, इंडिया के लिए थ्रेट क्रिएट कर सकती थी और इसी वजह से कहीं ना कहीं कंसर्न्स राइज हुए थे। तो एक तो आ गया मुद्दा ये। दूसरा देखो कि रेड इको करके एक कंपनी है, चाइना की ही है, उसने अपना एक मालवेयर से अटैक करने की कोशिश की इंडियन स्टैब्लिशमेंट पे, पर्टिकुलरली पावर सेक्टर पे, ठीक है, जिसका नाम है शैडो पैड। इसके बारे में हमने कल रिपोर्ट भी देखी थी। तो ये एक स्टीप राइज देखने को मिल रहा है, बहुत ज़बरदस्त एक एफर्ट्स लगाने की कोशिश देखी जा रही है। और ये बात बताई किसने है? रिकॉर्ड फ्यूचर, जो कि यूएसए में मैसाचुसेट बेस्ड एक साइबर सिक्योरिटी कंपनी है, उन्होंने ये चीज़ बताई कि इंडिया के जो स्टैब्लिशमेंट है उन पर मालवेयर एक तरीके का कंटेंशियस सॉफ्टवेयर ही होता है जिसका यूज़ किया जाता है इंफॉर्मेशन को चोरी करने के लिए और प्लस में जो सिस्टम काम कर रहे होते हैं उन सिस्टम्स की फंक्शनिंग को बेकार ख़राब करने के लिए। तो वो इस वजह से आप देखोगे चाइनीज़ ग्रुप जो है रेड एको, वो इंडियन पावर सेक्टर को टारगेट कर रहा है, ठीक है ना। 10 distinct Indian power sector organisation को टारगेट किया गया है, जिसमें 4 तो रीजनल लोड डिस्पैच सेंटर भी रहे हैं। इसके अलावा इंडियन गवर्नमेंट की जो power system operation and corporation limited है, जो कि एक गवर्नमेंट एंटरप्राइजेज है, वहाँ पर भी अलग अलग सिस्टम पर उन्होंने अटैक करने की कोशिश की। वो बात ठीक है कि अभी तक गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया कि ऐसा कोई अटैक हुआ था, बट रिपोर्ट का आना और साथ में मुंबई की जो cyber security intelligence police force है उनका भी ये चीज़ एडमिट करना कि 12 अक्टूबर को जो मुंबई में ब्लैकआउट हुआ था, मतलब लाइट चली गई थी, बोला उसके पीछे कोई ना कोई साइबर अटैक ही था और उसमें बैकिंग जो मेन थी वो चाइना से थी। फिर आगे गोल्डमैन सैच, ठीक है, ये इकोनॉमिस्ट की एक ग्रुप है, एक कंपनी है, उनके द्वारा बैक की हुई साइबर इंटेलिजेंस कंपनी है जिसका नाम है साइफर्मा। उन्होंने ये कहा कि चाइनीज़ कंपनीज की हैकर ग्रुप जिसका नाम है एक स्टोन पैंडा नाम है उसका, ठीक है, तो बोला स्टोन पैंडा ने भी अपनी तरफ से IT infrastructure की वल्नरेबिलिटी को एक्सप्लॉइट करने की कोशिश की है, जिसमें भारत बायोटेक और सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो कि कोवैक्सीन और कोविशील्ड डेवलप कर रही हैं और इनका जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम है वो अभी इंडिया में चल रहा है, बोलो इस में जो गैप है ना, उन गैप्स को हार्नेस करने की कोशिश की है। कहने का मतलब कि ये जो कोविड-19 के अगेंस्ट में वैक्सीनेशन प्रोग्राम है उसको फेल करने की कोशिश भी चाइना की तरफ से लगातार हो रही है। तो ये दो चीज़ें हमें कहीं ना कहीं अलर्ट करने की बात कर रही हैं कि जैसे जैसे डिजिटाइजेशन बढ़ रहा है इंडियन सिस्टम में, वैसे वैसे हमें ज़रूरत है कि और रोबस्ट साइबर सिक्योरिटी सिस्टम हम डेवलप करें। देखो वर्ल्ड में जितने भी साइबर अटैक हो रहे हैं ना, उनमें ज़्यादातर जो अटैम्प्ट होते हैं वो चाइना से और रशियन सिस्टम से ही किए जा रहे हैं और पिछले 6 महीने में तो इंडिया ने बहुत सारे साइबर अटैक एक्सपीरियंस किए हैं। अब इसके पीछे पॉसिबल रीज़न क्या है? एक तो देखो बॉर्डर क्लैश चाइना और इंडिया के बीच में, क्योंकि बायलैटरल टेंशन लगातार बढ़ती चली गई और रही सही में आप देखोगे कि वैक्सीनेशन प्रोग्राम के बेस्ड पे इंडिया जो है वो अपनी जो डिप्लोमेसी है, जिसको हमने सुबह बोला था मैत्री, ठीक है, वैक्सीन मैत्री जिसको बोला था, उस अपनी रिलेशनशिप को और ज़्यादा स्ट्रेंथन करता चला जा रहा है। डेवलपिंग कंट्रीज़ जो हैं वो कहीं ना कहीं इंडिया की तरफ एक आशा की नज़र से देख रहे हैं। तब चाइना को थोड़ा सा इस चीज़ को लेकर के कंसर्न है कि कहीं इंडिया पूरा टर्फ को कहीं कैप्चर ना कर ले, ठीक है। और इसके अलावा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का क्या है, देखो अभी तक प्रॉपर इन्फॉर्मेशन है नहीं पब्लिक डोमेन में, गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से बिल्कुल डिस्कार्ड किया है कि ऐसा कुछ अटैक हुआ है क्या। बट पॉइंट ये है कि आज के टाइम पे साइबर सिक्योरिटी इशू है ना, ये बहुत ही ज़्यादा कंसर्निंग इशू है, इसको इग्नोर नहीं किया जा सकता। एक प्रॉपर बैलेंस्ड अप्रोच बनाने की ज़रूरत है जिससे कि इन साइबर थ्रेट से निपटा जा सके, ठीक है। इसके लिए हमारे यहाँ पर सर्ट इन एक इंस्टीट्यूशन है, इंस्टीट्यूशन है जो कि काम करती है मईती के अंडर में, Ministry of Electronics and Information Technology, जो कि फर्स्ट रिस्पॉन्डर है कि इंडिया में अगर कोई भी साइबर अटैक होता है तो ये इन्फॉर्म करेंगी। और इन्होंने नवंबर में इन्फॉर्म भी किया था गवर्नमेंट को कि भाई हमारे यहाँ पर साइबर अटैक हो रहे हैं, आप थोड़ा अलर्ट हो जाओ। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल इकोनॉमी पेज से वही साइबर सिक्योरिटी वाला मुद्दा कि एक हमें साइबर सिक्योरिटी के लिए एक रॉबस्ट सिस्टम की ज़रूरत है। और ये मुद्दा आपको पता पड़ गया कि क्या था पूरा। देखो 5G technology पे हम जैसे ही स्विच करेंगे तो इंटरकनेक्टेडनेस और ज़्यादा आने वाली है, तो हमें ज़रूरत है कि वाकई में एक रॉबस्ट मैनर में हमारे यहाँ पर सिस्टम तैयार हो जिससे कि इन वल्नरेबिलिटी से हम बच सकें। बेसिकली एक नेशनल साइबर सिक्योरिटी स्ट्रेटजी जो है वो फॉर्मुलेट की भी जा चुकी है office of national cyber security coordinator at the national security council secretariat, उनके द्वारा, ठीक है, नेशनल साइबर सिक्योरिटी कोऑर्डिनेटर के द्वारा। इस स्ट्रेटजी डॉक्यूमेंट में बिल्कुल क्लियर बोला है कि inter ministerial task force involve हो, जिसमें कि जो भी सेंसिटिव मुद्दे हैं, जो भी इश्यूज साइबर सिक्योरिटी को लेकर के आ रहे हैं, चाहे वो टेक्नोलॉजिकल हो चाहे एडमिनिस्ट्रेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से हो, उन सभी तरीके से एक एम्पावर्ड टेक्नोलॉजिकल ग्रुप स्टैब्लिश किया जाए जिससे कि कंसल्टेशन प्रॉपर हो। और प्रॉपर जब कंसल्टेशन होगा, एक टास्क फोर्स प्रॉपरली काम करेगी, तो फिर हम अच्छे से अचीव कर पाएंगे जिस सिक्योरिटी की हम बात कर रहे हैं। देखो 2015 के टाइम पर भी बहुत बार मतलब साइबर अटैक्स हुए हैं जिसमें पावर ग्रिड पे अटैक देखा गया था। पर्टिकुलरली यूक्रेन की बात करें तो रशियन गवर्नमेंट के मतलब रशियन कंपनी थी, उन्होंने साइबर अटैक किया था और 2 दिन तक यूक्रेन में पावर सप्लाई को बिल्कुल डिसरप्ट करके रख दिया था। पर अभी तक हमारी गवर्नमेंट तो ये चीज़ मान नहीं रही है, वो ये कह रही है कि बोला ह्यूमन एरर थी वो, ठीक है। देखो critical infrastructure point of view से देखिए तो फाइनेंस हो गया, बैंक्स हो गए, power sector, manufacturing sector, nuclear power plants, ये सारे और इनके अलावा जो कि डेली लाइफ में डेली बेसिस पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं इंडियन इकोनॉमी के डेली रूटीन फंक्शनिंग में, वो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल हैं, उन पर ज़्यादा से ज़्यादा नज़रें गड़ाए बैठे हुए हैं चाइनीज़ जो फर्म है। अब देखो बहुत सारे कंट्रीज़ हैं जैसे कि इसराइल, वो तो बहुत ज़्यादा पैसा खर्च कर रहे हैं इस चीज़ को लेकर के कि एक तो डिफेंसिव मैनर में वो अपनी खुद की डेवलपमेंट तैयार कर ले, खुद की साइबर सिक्योरिटी प्लेटफॉर्म तैयार हो जाए जिससे कि कोई अटैक हो इंटरनेट के थ्रू उससे बच सके, और दूसरी तरफ वो ऑफेंसिव भी होना चाह रहे हैं कि अगर ज़रूरत पड़ी तो दूसरे कंट्रीज़ के सिस्टम को भी हम कोलैप्स कर दें। तो बोला इस तरीके की आइडियोलॉजी, इस तरीके के सिस्टम पर हमें भी काम करने की ज़रूरत है जिससे कि इंडिया जो है वो अपनी वल्नरेबिलिटीज़ को ओवरकम कर सके, जो कमियां हैं वो ख़त्म हो सके और इकोनॉमी और सेफ्टी दोनों चीज़ें हम अच्छे से इंश्योर कर सकें हमारे देश में।
ठीक है, बाकी तो वही महाराष्ट्र वाला केस दोबारा से रिपीट हो रहा है, सेरम इंस्टीट्यूट और भारत बायोटेक वाला केस दोबारा से रिपीट हो रहा है, सर्टेन की बात आ रही है, कुछ नया नहीं है, हम ऑलरेडी देख चुके हैं। और इसी के साथ हमारा ये वीडियो, ये डिस्कशन यहीं ख़त्म है। Thank you very much.